जय श्री महाकाल। कैसे हैं आप सभी? होप सो आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो आज की वीडियो है विशालाक्षी जी के ऊपर, भगवती विशालाक्षी जी की महिमा के ऊपर वीडियो है। शाक्त दर्शन में मैंने आपको प्रधान विग्रह के ऊपर वीडियो बताई थी, वीडियो में बताया था। तो आज के विषय में जिन्होंने नहीं देखी जी की देवी के प्रधान विग्रह कौन है, वह डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, आप उधर जाकर वह वीडियो देख सकते हैं। तो जो आज की वीडियो है वह भगवती विशालाक्षी जी के ऊपर है। विशालाक्षी जी की क्या महिमा है, जैसे कि मैंने कहा था, काशी में विशालाक्षी, मदुरई में मीनाक्षी और कांची में कामाक्षी, इन तीनों विग्रहों जैसा विग्रह कहीं नहीं है। ये अपने आप में ही अद्भुत बताए गए हैं। भगवती विशालाक्षी जी जो है उनके विषय में कहा जाता है कि भगवती पार्वती जी के नौ दिव्य मूर्तियां हैं जिन्होंने अलग-अलग रूप धारण कर रखा है। किसी में उन्होंने शीशा धारण कर रखा है, तो किसी में वह सीधी चंवर लेकर, यानी चंवर होता है ना घोड़े के बालों को बना हुआ, उसे धारण कर कर वह खड़ी हुई हैं। इसके अलावा ऐसा ही एक स्वरूप है भगवती का जो काशी में विशालाक्षी जी में स्थापित है। तो उन गौरियों में तृतीय गौरी की जो गणना है विशालाक्षी जी के लिए की गई है। तो विशालाक्षी जी की महिमा कहते हुए बहुत प्रकार से उनकी महिमा कही गई है। जो शाक्त धर्म होता है ना, वहाँ दक्ष प्रजापति को बहुत बड़ा शाक्त माना गया है। मैं उनकी बड़ाई कर रहा हूँ, क्यों? क्योंकि कहते हैं कि भगवती की जो आराधना करी थी दक्ष प्रजापति ने अपनी पुत्री रूप में पाने के लिए, कहते हैं लोग सोचते हैं कि दक्ष प्रजापति के ऐसे ही जन्म हो गया था सती माता का। नहीं, दक्ष प्रजापति ने बाकायदा तपस्या करी थी भगवती की। निखरे हुए काजल के समान भगवती ने उन्हें दर्शन दिया था। कहा था जब तक तुम्हारा पुण्य है तब तक मैं तुम्हारे यहाँ रहूंगी, तुम्हारे से संबंध रखूंगी। जिस दिन तुम्हारा पुण्य क्षीण हो जाएगा उस दिन तुम्हारे मन में मेरे लिए भेद बुद्धि आ जाएगी और मैं तुम्हारा परित्याग करके चली जाऊंगी। ऐसा वर्णन किया था। आ, ये कथा कहाँ है? प्रमाण, ठीक है, ये प्रमाण है देवी पुराण में इस कथा का वर्णन मिलता है। अब वहाँ एक और चीज़ है कि जब सती माता अपने आप को अर्थात योगाग्नि से भस्म कर रही थी या फिर प्राण त्याग रही थी, ऐसा कहा जाए तो इसके लिए कोई एक निर्धारित शब्द मेरे दिमाग में नहीं आ रहा है, तो उस वक्त क्या हुआ था, दक्ष प्रजापति को अपनी भूल और अपनी भक्ति का स्मरण आ गया था। तो एक्चुअली हुआ क्या था कि दक्ष प्रजापति सती देवी से मिलने गए थे, तो उस वक्त उन्होंने कुछ पुष्प दिए थे, उन्होंने अपनी शैया पे रखा उन पुष्पों को और वह भूल गए और उस पर शयन कर लिया भगवती प्रसूति के साथ। प्रसूति अर्थात उनकी अर्धांगिनी का नाम भगवती माता प्रसूति है। तो उनके साथ शयन कर लिया, विहार किया। तो उससे क्या हुआ, जो पुष्प थी उसकी अवहेलना हो गई और उनके मन में माता के लिए दुर्भाव या फिर गलत भाव उत्पन्न हो गए। तो उनके मन में वैर आ गया, शिव शक्ति के प्रति भेद बुद्धि आ गई और शक्ति की महिमा को वह भूल गए।
अब यहाँ तक हमें बात समझ आ गई। तो जब सती माता अग्नि में थी तो दक्ष प्रजापति को बहुत दुख हुआ। तो उन्होंने माता से क्या कहा कि मुझे क्षमा कर दीजिए। तो भगवती ने कहा था कि मैं आपका कहाँ दर्शन कर सकूंगा। तो भगवती ने कहा था कि मेरे 108 चिन्ह या फिर अंग होंगे, उनका आप दर्शन कर सकते हैं। भगवती कहती हैं, वाराणस्या विशालाक्षी नैमिष्य लिंग धारिणी प्रयागे ललिता देवी कामाक्षी गंधमादने। इस प्रकार से भगवती इस श्लोक में 108 पीठों का नाम लेते हुए सबसे पहले काशी में विशालाक्षी होने की महिमा बोलती है। इसके अलावा भगवती की महिमा में क्या बोला गया है, वाराणस्या विशालाक्षी गौरी मुख निवासिनी अविमुक्ते विशालाक्षी महाभागा महालय। इसका वर्णन काशीपुरी के अंतर्गत विशालाक्षी का वर्णन है कि देवी भागवत में इसका स्पेशल वर्णन है कि काशी में और कोई नहीं, सिर्फ और सिर्फ विशालाक्षी जी का मंदिर था पहले। तो इसके बाद मंदिर बढ़ते गए बढ़ते गए बढ़ते गए। तो विशालाक्षी जी के लिए क्या बोला गया है कि वाराणस्या विशालाक्षी गौरी मुख निवासिनी अविमुक्ते विशालाक्षी महाभागा महालय। इसका वर्णन देवी भागवत में श्लोक के द्वारा किया गया है। और भी बहुत सारी महिमा भगवती की गाई गई है विशालाक्षी जी के लिए। और विशालाक्षी जी के पूजन हेतु तो निर्देश मिलते हैं कई प्रकार के, कि भगवान शिव कहते हैं कि विशालाक्षी मेरा विश्राम स्थल है, यानी विशालाक्षी के मंदिर जी के जो बगल में है ना, वहाँ भगवान विश्वनाथ विश्राम करते हैं, ऐसा उल्लेख होता है। एवं पूजन के लिए कहा गया स्नानात्वा विशाल गंगा या विशालाक्षी ततो व्रजेत, यानी कि विशाल गंगा में स्नान करने के बाद ही विशालाक्षी जी के दर्शनों की आज्ञा प्राप्त होती है। अब विशाल गंगा के विषय में कहा गया है कि गंगा जी के तट पर पंक्तिबद्ध घाटों में, कई सारे घाट एक साथ है, उन्हीं घाटों में मीर घाट के बीच में श्री गंगा जी का काशी खंडोक्त विशाल गंगा तीर्थ है। इस स्थान में स्नान करने के बाद विशालाक्षी जी के दर्शन को जाने की आज्ञा प्राप्त होती है। भगवती के पूजन के लिए कई प्रकार के श्लोक हैं, जैसे कि वाराणस्या विशालाक्षी पूजनीय प्रयत्नतः, यानी कि आप विशालाक्षी जी की पूजन प्रयत्न पूर्वक कीजिए। धूपे दीपे शुभे माल्य रूपाहार मनोहरे, मतलब कि धूप से दीप से अनेक प्रकार की मालाओं से भगवती विशालाक्षी जी की पूजा कीजिए। अनेक प्रकार के कुमकुम से, ए, मतलब कि कहीं भी कंजूसी नहीं कीजिए। विशालाक्षी जी की जप कर जपना चाहिए उनको, उनकी स्तुति करनी चाहिए।
कहते हैं इसका वर्णन स्कंद पुराण के काशी खंड में प्राप्त होता है। कहा गया है कि काशी में विशालाक्षी, अन्नपूर्णा और श्री भवानी जी का वास है। एवं और एवं इतना कहा गया है, अन्नपूर्णा विशालाक्षी स्वयं स्मयमान मुखाम्बुजा, अर्थात कि साक्षात अन्न विशालाक्षी जी ही अन्नपूर्णा है। इतनी महिमा कर दी गई है विशालाक्षी जी की। तो जब अंग्रेज आए थे बेसिकली उन्होंने क्या किया था मैं उसके विषय में थोड़ा बता देता हूँ आपको। उन्होंने ब्राह्मणों को एक तरीके से बहकाया था कि आप यहाँ से चले जाइए, आपको हम अच्छी नौकरी देंगे, आप मतलब कि बेसिकली उन्होंने वहाँ का मंदिर तोड़ना था, तो इस तरीके से उन्होंने कई तरीके की बातें बनाई थी। आ, कुछ मैं यहाँ पे गलत भी हो सकता हूँ क्योंकि इतिहास है, सबने अपने अपने तरीके से पढ़ा है, शायद मुझसे अच्छा और कोई जानते हो, तो मैं आप बेसिक नॉलेज दे रहा हूँ यहाँ पर आपको, मैं पहले ही बता देता हूँ। तो यहाँ पर अंग्रेज़ों ने उन्हें बहका के निकाल दिया था। तो जो पहले विशालाक्षी जी में पूजा होती थी वह नॉर्थ तरीके से ही पूजा होती थी। फिर उन्होंने क्या किया, जब वो चले गए ना तो साउथ के जो तमिलनाडु के लोग थे, क्योंकि विशालाक्षी जी 18 महाशक्तिपीठों में से एक है। मैं आपको बताऊंगा 18 महाशक्तिपीठ क्या है, क्यों है, इस तरीके से। तो कहते हैं कि जो 18 महाशक्तिपीठों में से एक है, तमिलनाडु के लोगों ने आकर उन्हें अपने अंडर किया और उनकी पूजा अर्चना चालू करी। आप देखेंगे कि जो विशालाक्षी जी हैं वो अपने आप में ही इतनी प-, अ, उनका विग्रह इतना पारंपरिक पौराणिक है ना। कहते हैं कि ध्यान मंत्र के अनुसार उनका विग्रह दो भुजाओं वाला है, जिसका, अ, श्लोक कुछ इस प्रकार: ध्याये देवी विशालाक्षी तप्त जाम्बूनंद प्रभाम द्विभुजामंबिकां चंडी खडग खप्पर धारिणीम नानालंकार सुभगाम रक्तांबर धराम शुभाम सदा षोडश वर्षीयाम प्रसन्नास्याम त्रिलोचनाम मुंडमालावतीं रम्यम पीनो उन्नत पयोधराम शिवोपरिम महादेवी जटा मुकुट मंडिताम। मतलब कि भगवती विशालाक्षी जी का जो, अ, सर पे जटाओं से ही, उनके केशों की जटाओं से ही मुकुट बना हुआ है। भगवती के तीन विशाल नेत्र है। भगवती ने मुंडमाला धारण कर रखी है। भगवती के दोनों हाथों में एक में खड़ग है और एक में खप्पर है, और वह भगवान शिव के ऊपर विराजमान है। इस प्रकार का ध्यान प्राप्त होता है। सोचिए, अ, श्री कुल, अ, भगवती की जो आराधना प्रणाली थी वह काली कुल के हिसाब से थी और एवं श्री महासरस्वती कुल के हिसाब से भी कह सकते हैं। कुल अनेक है, मैंने आपको पहले ही बताया है, एक कुल नहीं है, अनेक कुल रहे हैं। तो इस हिसाब से जो पूजन परंपरा थी वह काली कुल की थी। जब साउथ के लोग, साउथ में क्या था, श्रीकुल ही है बेसिकली। महालक्ष्मी का वास साउथ कुल में, मतलब साउथ में बताया गया है, लाइक असम, बंगाल, कलकत्ता, ये सब काली महाकाली। नॉर्थ में चामुंडा, अष्टमातृका इस तरीके से हैं। नॉर्थ में जैसे गुजरात, दिल्ली, पंजाब, हिमाचल और कश्मीर, जम्मू, ये सब जगह पर, और अफगानिस्तान, इस जगह महासरस्वती का है। महासरस्वती के अलावा वहाँ पे चामुंडा यानी अष्टमातृका, महेश्वरी, ब्रह्माणी, नारसिंही, वाराही, इन सबका वास है। क्योंकि जब हम काशी खंड जाते हैं तो काशी में देखेंगे तो वहाँ पे वाराही का भी वास है। फिर श्रीकुल में नीचे महालक्ष्मी है तो महालक्ष्मी श्रीकुल में चली जाती है, जहाँ माता का करवीर निवासिनी महालक्ष्मी, फिर कांची कामाक्षी, कन्याकुमारी, मीनाक्षी, ये सब हैं। तो जो विशालाक्षी जी का स्वरूप है फिर उसे थोड़ा चेंज कर दिया गया, थोड़ा रूप, जब पूजा प्रणाली चेंज होती है तो देवी अपना स्वरूप भी चेंज कर देती है। तो इस तरीके से तो कुछ ऐसा मान्यता है, इसका प्रॉपर प्रमाण कहीं नहीं है, इस तरीके की मान्यता है श्रीकुल, कालीकुल, इस तरीके से। तो आपको मैंने थोड़ा एक बेसिक नॉलेज दे दी कि ऐसे ऐसे कुल डिफाइन हो गए थे। महासरस्वती कुल को कुछ और भी बोलते हैं, गुप्त नाम है, या फिर दुर्गा कुल भी कह सकते हो आप इसे, क्योंकि कुल अनेक है मैंने कहा शाक्त में, परंतु मुख्य रूप से दो ही कुल है, काली कुल, श्रीकुल। अब उसके अंदर भी कई सारी देवियां हैं, उनके भी अपने पर्सनल कुल है, उनकी पूजा प्रणाली भी पर्सनल है, इस तरीके से। तो विशालाक्षी जी की बहुत महिमा है, बहुत महिमा है, पूजन बहुत प्रकार से है। आपको ये वीडियो कैसे लगी? गुप्त था थोड़ा, मैंने सोचा आपको इसके विषय में बताया जाए कि विशालाक्षी जी की कितनी महिमा है। आगे कोशिश करूंगा मैं करवीर निवासिनी कोल्हापुर महालक्ष्मी की कुछ महिमा बताऊं, जिससे आप उनका भी थोड़ा जान पाए कि वो भी शाक्त में इतनी इंपॉर्टेंस क्यों रखती हैं। तो कुछ ऐसे गुप्त छुपे हुए पहलुओं को हम आपके आगे लेकर आएंगे। होप सबको ये वीडियो अच्छी लगे। वीडियो पसंद आने पर लाइक अवश्य करें। जय श्री महाकाल।